गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि युवान और बाकी सभी लोग उस स्पिरिचुअल फ्रूट के ट्री के पास पहुंच गए थे, पर वहां पर और भी सारे लोग उस स्पिरिचुअल फ्रूट को लेने के लिए आए हुए थे, जहां वो सभी लोग युवान को सोल पावर का यूज करता हुआ देख खुद भी सोल पावर का यूज कर यहाँ से आगे की ओर बढ़ने लगते हैं। पर तभी इतने में ही वो ट्री वहाँ उन लोगों के ऊपर काफी खतरनाक सा अटैक लॉन्च कर देता है। अब आगे जहां हम इस एपिसोड की शुरुआत में उन सभी लोगों को वहां काफी डरा हुआ देखते हैं, क्योंकि वो ट्री वहां अपने पास से काफी खतरनाक अटैक को उन लोगों के ऊपर लॉन्च कर रहा होता है, जिससे वो लोग तो वहां मारे ही जाते हैं। पर यह देख युवान तुरंत ही अपने ब्रश को बाहर निकाल एक स्पेल को लिखते हुए अपने आगे काफी पावरफुल सी शील्ड बना लेता है, जो देखकर बाकी सभी लोग भी वहाँ ऐसा ही करते हैं, जिस वजह से हम वहाँ देखते हैं कि उस ट्री से आ रही अटैक्स उन्हें वहाँ नहीं लग रही होती है। पर फिर भी जिन लोगों की शील्ड यहाँ कमजोर होती है वो लोग तो यहाँ इस अटैक से मारे ही जाते हैं। जहाँ ये सब ऊपर से कियान भी देख रहा होता है और सोचता है अच्छा हुआ जो मैं वहाँ पर नहीं गया। तभी अब इसी तरह से उन लोगों के ऊपर काफी सारे अटैक्स एक साथ ही होने लग जाते हैं, जहाँ यह देख वेई और याओ याओ युवान के लिए परेशान हो रही होती है, पर फिर भी युवान वहाँ अभी तक टिका हुआ होता है। तभी यह देख कर कियान वहाँ कहता है कि हमारा बंदा भी यहाँ अभी तक टिका हुआ है, इसलिए हमें अभी उस स्पिरिचुअल फ्रूट के लिए परेशान होने की कोई भी जरूरत नहीं है। जो सुनकर वो पॉइजन मास्टर भी वहाँ कहता है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, वैसे तुम्हारा ये प्लान काफी अच्छा था कि खुद ना जाकर तुमने यहाँ किसी और को उस फ्रूट को लाने के लिए भेज दिया। तभी इधर धीरे धीरे करके वो अटैक्स वहाँ होना बंद हो जाती है, जहाँ अब उनमें से कुछ ही लोग यहाँ बचे हुए थे, इसलिए अब वो बचे हुए लोग अपने शील्ड को वहाँ हटा लेते हैं। तभी अब युवान वहाँ कह रहा होता है कि इस फ्रूट को पाना इतना ज्यादा आसान नहीं है, क्योंकि वहाँ पर काफी सारे लोग मारे जा चुके थे उस स्पिरिचुअल फ्रूट के चक्कर में। तभी अब कियान का वो बंदा बिना यहाँ कोई टाइम बेकार किए तुरंत यहाँ से आगे बढ़ना स्टार्ट कर देता है, जिसे देखकर वो बाकी सभी लोग भी यहाँ से आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। जहाँ वो लोग जैसे ही उस ट्री के काफी करीब पहुँचते हैं, वैसे ही वो ट्री वहाँ एक बार फिर से एक्टिवेट होने लग जाता है, जिसे देखकर याया वहाँ कहती है कि यहाँ पर कुछ बुरा होने वाला है। वहीं यह देख वो सभी लोग फिर से उन अटैक से बचने के लिए वहाँ अपने अपने आगे एक पावरफुल से शील्ड को तैयार कर लेते हैं, जहाँ युवान भी बिल्कुल ऐसा ही करता है। पर इस बार का जो अटैक था वो सच में काफी ज्यादा खतरनाक था, इसलिए यह देख जनरल भी वहाँ कहते हैं कि युवान जरा संभल के। पर तभी इतने में ही उन लोगों की शील्ड वहाँ टूट जाती है, क्योंकि ये अटैक था ही इतना ज्यादा पावरफुल। पर इस वजह से हम वहाँ देखते हैं कि युवान अब सीधा अपने कॉन्शियस माइंड के अंदर चला जाता है, जहाँ वो ट्री भी उसके काफी पास में होती है। तभी बाहर की ओर सभी लोग शांत खड़े होते हैं, जिसे देखकर वे कहती है कि इन्हें आखिर क्या हो गया है, जिस पर याया वहाँ बताते हुए कहती है कि जरूर ये किसी टाइप की सोल अटैक है, जिस वजह से वो लोग यहाँ अपने अपने कॉन्शियस माइंड के अंदर चले गए हैं। पर अगर जल्दी ही वो लोग वहाँ से बाहर नहीं आए तो उनकी सोल यहाँ पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएगी। अब ये सुनकर जनरल वी वहाँ युवान के लिए परेशान हो जाते हैं और उसे बचाने के लिए उसके पास जाने लगते हैं। पर तभी याओ याओ वहाँ उन्हें रोकते हुए कहती है कि आपको वहाँ जाने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है युवान खुद को प्रोटेक्ट कर सकता है। तभी इधर धीरे धीरे करके वो सभी लोग वहाँ मारे जा रहे होते हैं, जहाँ यह देख कर कियान वहाँ कह रहा होता है कि युवान तो अब यहाँ बिल्कुल भी नहीं बचने वाला। पर तभी इधर युवान वहाँ ये सब कुछ समझ चुका होता है, इसलिए वो वहाँ तुरंत ही अपनी सोल पावर को एक्टिवेट करने लगता है, जिस पर हम वहाँ देखते हैं कि युवान का वो रेड प्लेनेट यहाँ सामने आ जाता है और उस इल्यूजन वाले स्पिरिचुअल फ्रूट के ट्री को सीधा अपने अंदर ही खींचने लग जाता है, जहाँ धीरे धीरे करके वो पूरा का पूरा ट्री उसके अंदर चला जाता है और हमारा हीरो युवान अपनी कॉन्शियस वर्ल्ड के अंदर से बाहर आ जाता है। तभी वे और सभी लोग युवान को यहाँ सही सलामत देख एकदम से खुश हो जाते हैं। तभी अब युवान उस कियान के बंदे को देखते हुए यहाँ से आगे की ओर बढ़ जाता है, जो कि अभी भी अपने कॉन्शियस वर्ल्ड के अंदर था। पर यह देखकर कियान को वहाँ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता है। पर तभी अचानक से वो बंदा भी वहाँ अपने कॉन्शियस वर्ल्ड के अंदर से बाहर आ जाता है और अपने आसपास किसी को ना देख खुश हो रहा होता है कि मैं ही वो पर्सन हूँ जो यहाँ अभी तक जिंदा है। पर तभी उसकी नजर वहाँ सामने पड़ जाती है, जहाँ युवान उस ट्री के पास पहुँच ही चुका होता है। तभी यह देखकर उस बंदे को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, इसलिए वो वहाँ तुरंत ही एक अटैक को रेडी करते हुए सीधा उसे युवान के ऊपर लॉन्च कर देता है, जिसे देखकर युवान वहाँ तुरंत ही अपनी ब्रश को बाहर निकाल एक अटैक को रेडी करते हुए उसके अटैक को वहाँ ब्लॉक करते हुए डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसे देखकर वो बंदा वहाँ काफी हैरान हो जाता है और कहता है, मैं तुम्हें अब यहाँ छोड़ूंगा नहीं। जिस पर युवान भी वहाँ अपने उस रेड प्लेनेट को यहाँ बाहर निकालते हुए कहता है कि तुम क्या मुझे नहीं छोड़ोगे, छोड़ूंगा तो मैं नहीं तुम्हें। तभी हम वहाँ देखते हैं कि युवान का एक काफी बड़ा सा स्पिरिचुअल फॉर्म वहाँ क्रिएट हो जाता है और वो उस बंदे पर अटैक कर उसे यहाँ से सीधा उस रेड प्लेनेट की ओर भेज देता है, जहाँ वो रेड प्लेनेट सीधा उसे अपनी ओर ही खींचने लग जाता है और कुछ ही देर में उसका खेल यहाँ खत्म हो जाता है और वो यहाँ मारा जाता है। अब यह देखकर कियान को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि ये बंदा यहाँ किसी काम का नहीं। तभी अब युवान काफी आराम से उस स्पिरिचुअल फ्रूट को वहाँ ले लेता है, जिससे वो अपनी मॉम की लाइफ को और भी ज्यादा बढ़ा सकता था। पर तभी उसे वहाँ एक रिंग भी नजर आ जाती है, तो वो वहाँ उसे भी अपने पास रख लेता है और कहता है ये भला किस तरह का रिंग हो सकता है। पर तभी यह देख कर कियान वहाँ कहता है कि मेरा वो बंदा तो यहाँ किसी काम का नहीं निकला, पर छोड़ो जाने दो, क्योंकि बाद में वो सभी चीजें जो युवान के पास में है वो हमारी ही होगी। तभी इधर युवान अपने सभी साथियों के पास आ चुका होता है, जहाँ वो सभी लोग युवान के लिए यहाँ काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं कि युवान तुमने सच में कमाल कर दिया। पर तभी जनरल वी वहाँ कहते हैं कि हमें अब जल्दी से जल्दी यहाँ से बाहर निकलना चाहिए, जहाँ अब युवान उस रिंग को याओ को देखने को दे देता है और टुनटुन को अपने पास रख लेता है। तभी अब याओ उस रिंग को वहाँ देखते हुए कहती है कि इसे देखकर ऐसा लग रहा है जैसे ये यहाँ तुम्हारी सोल पावर को और भी ज्यादा बढ़ा सकती है। यह सुनकर युवान वहाँ खुश हो जाता है कि इससे मेरी कल्टीवेशन को भी यहाँ फायदा हो सकता है। अब यह सुनकर याओ कहती है कि हाँ तुमने सही कहा, पर ये रिंग यहाँ थोड़ी सी टूटी हुई है, जिसे अगर तुमने ठीक कर लिया तो फिर ये यहाँ काफी अच्छे से काम करेगी। अब इतना कहते ही वो लोग यहाँ से आगे की ओर बढ़ने लगते हैं, जहाँ कुछ दूर आगे बढ़ने पर जनरल भी वहाँ सावधान होते हुए सभी को रुकने को कह देते हैं, क्योंकि उन्हें वहाँ कुछ अजीब सा लग रहा था। तभी वो सभी लोग यहाँ रुक जाते हैं, पर तभी अचानक से ही कोई उनके ही सोल्जर्स को पीट उनकी ओर ही फेंक देता है, जहाँ यह देखकर सभी लोग वहाँ घबरा जाते हैं। पर तभी इतने में ही उनके ही एक और बंदे को कोई मार वहाँ काफी बुरी तरह से नीचे की ओर फेंक देता है, जहाँ ये सब जनरल वे भी वहाँ से देख रहे होते हैं। पर तभी अब हम वहाँ काफी खतरनाक से सोल्जर्स को उन सभी लोगों की ओर ही आता हुआ देखते हैं जो सोल्जर्स यहाँ की रक्षा किया करते हैं। अब इन्हें देखकर युवान भी वहाँ हैरान था, पर तभी जनरल वी जनरल जियान को वहाँ उन सोल्जर्स से फाइट करने को कह देते हैं। अब यह सुनकर जनरल जियान वहाँ ऐसा ही करते हैं। तभी अब उन दोनों के बीच में काफी कमाल सी फाइट स्टार्ट हो जाती है। जनरल जियान उन्हें वहाँ काफी अच्छे से सबक सिखा रहे होते हैं, जहाँ ये सब युवान वही और याओ खड़े होकर चुपचाप से देख रहे होते हैं। पर तभी अब वो खतरनाक सोल्जर्स वहाँ उन सभी लोगों के ऊपर काफी ज्यादा भारी पड़ने लगते हैं। जनरल जियान के लिए भी उन्हें संभालना काफी ज्यादा मुश्किल होता जा रहा होता है, इसलिए यह देखकर युवान वहाँ कहता है ये तो उन बीच से भी ज्यादा खतरनाक सोल्जर्स हैं, इसलिए इन्हें यहाँ संभालना हमारे लिए इतना आसान नहीं होगा। जिस पर याया वहाँ कहती है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, पर इनके अंदर वो ओरिजिनल हिडन टैक्स है जिन्हें तुम्हें पहले यहाँ ढूंढना होगा। जिस पर युवान उन सभी सोल्जर्स को यहाँ फाइट करते हुए देखने लगता है, जहाँ वो सोल्जर्स अपनी हेड पावर का भी यूज कर युवान के लोगों को वहाँ मारे जा रहे होते हैं, जहाँ जनरल जियान भी उन सोल्जर्स से वहाँ काफी बुरी तरह से फाइट कर रहे होते हैं, पर उन्हें संभालना अब उनके बस की बात नहीं लग रही होती है, इसलिए जनरल वी यहाँ से उन लोगों को संभालने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। पर यह देखकर युवान वहाँ जनरल वी को रोकते हुए कहता है कि आप यहीं रुको और मिस याओ याओ को प्रोटेक्ट करो, मैं उन्हें जाकर संभालता हूँ। अब इतना कहते ही वो भी वहाँ हो रही फाइट के बीच में कूद पड़ता है और उनसे वहाँ काफी अच्छी तरह से फाइट करना स्टार्ट कर देता है। साथ ही वो वहाँ जनरल जियान से कहता है कि आप यहाँ इनमें से किसी एक सोल्जर्स को पकड़ो ताकि मैं यहाँ उनकी बॉडी में उस हिडन ओरिजिनल टैक्स को ढूंढ सकूं। जिस पर जनरल जियान बिल्कुल ऐसा ही करते हैं और वहाँ एक सोल्जर को पकड़ लेते हैं, जहाँ यह देखकर युवान वहाँ अपनी सोल पावर को एक्टिवेट कर की बॉडी को वहाँ चेक करने लगता है। तभी युवान को वहाँ उसकी बॉडी के अंदर वो हिडन टैक्स मिल ही जाता है जो कि उसकी बैक पर था, इसलिए युवान तुरंत ही उसकी बैक पर अटैक कर उसे यहाँ जान से मार डालता है, जहाँ इसी तरह से वो सभी सोल्जर्स भी यहाँ खत्म हो जाते हैं। तभी अब वो सभी लोग युवान को थैंक यू कहने लगते हैं क्योंकि उसी ने उस टैक्स को ढूंढा था। तभी अब युवान वहाँ कहता है कि हमें जल्दी ही यहाँ से स्प्रिट टनल के पास चलना होगा, नहीं तो वहाँ कियान पहुँच जाएगा। जो सुनकर वो लोग यहाँ से आगे की ओर बढ़ने लगते हैं। वहीं अब दूसरी तरफ कियान यहाँ से आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है कि अब तक में तो वो युवान वहाँ मारा जा चुका होगा। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.